हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vivek rana stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ में आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप, I mean Instagram में फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों शेयर करूंगा दो रुपये का Penny stock. जी हाँ दोस्तों, जिस Penny stock की मैं बात कर रहा हूँ उसमें मालिकों ने, प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग 42.62% के आसपास इंक्रीज़ करी है। तो डेफिनेटली दोस्तों आपको इस Penny stock को लॉन्ग टर्म के लिए अपने नज़रों में रखना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, और लगातार इस Stock के बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में लोग पूछने में लगे थे, तो दो दोस्तों बोल सकते हो आप, ये एक प्रकार का अपडेटेड वीडियो है हमारे पुराने जो मैंने आपको एक रिकमेंड और सजेस्ट किया था Stock. क्या दोस्तों, जिस Stock की मैं बात कर रहा हूँ करंटली हमें वो ऑलमोस्ट 40% 50% की रिटर्न दे रहा है और अब Stock दोबारा लोअर सर्किट में जा रहा है। लोग, लोग बार बार मुझे पूछने में लगे सर क्या करें क्या करें। तो दोस्तों आप बोल सकते हो ये एक प्रकार का अपडेटेड वीडियो है, आप प्लीज़ वीडियो अंत तक देख लेना क्योंकि बहुत लोगों के पास शायद ये Stock पड़ा होगा और क्या पता बहुत लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, क्योंकि Stock ने हमें ऑलमोस्ट 70 टू 80% का प्रॉफिट दिखाया था। और दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ और एक अपडेट भी इस प्रकार से है, अगर आप इस पर्टिकुलर वीडियो को शेयर करते हो फेसबुक पे तो तुम्हारा भाई vivek rana stocks हर संडे को एक क्लास करता है। जैसे आज हमने एक क्लास की थी ऑनलाइन जिसमें बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो डेफिनेटली वीडियो को शेयर कर देना फेसबुक में, और शेयर करने के बाद आप हमें हमारे Instagram आईडी vrstocks करके मैं हाई या डीएम कर देना ताकि मैं आपको संडे वाली क्लास का लिंक दे सकूं। तो डेफिनेटली करना भैया, शेयर करने में कंजूसी मत करना, साथ में लाइक करके अप्रिशिएट कर सकते हो। अभी आपको अपनी होल्डिंग दिखाऊंगा। जब ये Stock मैंने आपको दिया था तो मैंने भी Stock को बाय किया था, और मैंने Stock को बाय क्यों किया था उसका कारण भी आपको अभी बतलाऊंगा। तो आप स्क्रीन में देख सकते हो हमारी जो एवरेज कॉस्ट थी Stock में वो एक रुपये तैंतालीस पैसे के आसपास थी, अभी दो रुपये चार पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है और Stock ने दो रुपये पचास पैसे का हाई लगाया है। तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हमारा पैसा सेवेंटी टू एट्टी परसेंट की रिटर्न देके गया था। और दोस्तों एक बात बोल देना चाहता हूँ, Stock दोबारा लोअर सर्किट में आ रहा है। और दोस्तों एक बात और ऐड करना चाहूँगा, हमेशा मैं आपको कहता हूँ कि आपको Stock market में चेज़ नहीं करना है किसी Stock को, आपको वेट करना अपॉर्चुनिटी का। जी हाँ दोस्तों, अगर ये Stock अभी लोअर सर्किट में जा रहा है तो मुझे लगता है ये अपॉर्चुनिटी होगी Stock को दोबारा ग्रैब करने की। और ग्रैब करने के कुछ लेवल्स होते हैं कि कहाँ पर हमारा सपोर्ट है और कहाँ पर हमारा रजिस्टेंस है। दो रुपये पचास पैसे के आसपास जहाँ Stock से, अ, टच करके नीचे गिरा वहाँ पर एक रेजिस्टेंस एरिया था, जैसे मैंने अपने पुराने वीडियो में आपको अपडेट दिया था, ठीक है। और मैंने अभी तक Stock को बेचा नहीं क्योंकि मैंने प्रॉपर तरीके से रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट को फॉलो किया है। बहुत सारे लोग करते क्या है दोस्तों, वो Penny stock में अपना पूरा का पूरा कैपिटल इन्वेस्ट कर देते हैं, जो सबसे बड़ी ब्लंडर मिस्टेक वो करते हैं। आपको हमेशा दोस्तों मैं शेयर करता रह-, रहता हूँ, आप हमेशा दो percent of your monthly income उसको इन्वेस्ट करो Penny stock में, या फिर दो percent of your of, of your capital, जो भी आपका कैपिटल का दो परसेंट हिस्सा है उसको इन्वेस्ट करो Penny stock में।
गारंटी देता हूँ आप कभी Penny stock में लॉस नहीं करोगे। और अगर आप ये ये जो प्लान आपको बता रहा हूँ दो परसेंट का रूल, अगर आप ट्रेडिंग में ही फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपको लॉन्ग रन में प्रॉफिट भी हो सकता है। तो भैया दो परसेंट का जो रूल है हमेशा अपने दिमाग में रखना और इसको पक्का फॉलो करना। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, before taking any investment please please आप खुद की एक बार रिसर्च कर लिया करो। और साथ में अगर आप खुद रिसर्च करना नहीं जानते हो तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ले लेना। अगर आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है तो डेफिनेटली आप इस वीडियो को शेयर करके फेसबुक में आप मुझे इंस्टाग्राम में डीएम कर सकते हो। जैसे मुझे टाइम लगेगा मैं आपके उत्तर का रिप्लाई करने का प्रयास करूँगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में स्केप डीबीआर जिस Stock की मैं बात कर रहा हूँ, मैं आपको Stock का नाम पहले दिखा, आप लोग कंप्लेंट करते हैं सर आप सिर्फ Stock का नाम बताते नहीं हो, आप Analysis स्टार्ट कर देते हो। तो मैं आपको पहले Stock का नाम बता देता हूँ क्या है। तो आप देख सकते हो स्क्रीन में जो Stock का नाम है वो NSE बीएसई दोनों में लिस्टेड कंपनी है। बहुत सारे लोग मुझे कंप्लेंट करते रहते हैं सर आप बीएसई के Stock ना देकर NSE के Penny stock भी दिया करो। दोस्तों ये एक Penny stock NSE का Penny stock है जो आपको डेढ़ रुपये के आसपास हमें रिकमेंड किया था और Stock का नाम स्टैम्पेड कैपिटल डीबीआर। जी हाँ दोस्तों स्केप डीबीआर है, एक फाइनेंस और Investment की कंपनी है। डेफिनेटली दोस्तों आप Stock को रडार में रख सकते हो। मोस्टली जो उनका काम होता है एआई प्रोवाइड करवाती है इन्वेस्टिंग के लिए। एल्गो ट्रेडिंग आपको पता होगा, आपने सुना होगा रोबोट ट्रेडिंग, तो ये उस प्रकार की सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है अपने क्लाइंट्स को। तो डेफिनेटली दोस्तों जैसे आपको पता है फ्यूचर एआई का होने वाला है, तो मैं ये नहीं कहना हूँ कि ये Stock आपको कल ही कल रिटर्न देके चले जाएगा, नहीं, आपको थोड़ा इंतजार और वेट करना होगा, क्योंकि भैया प्रमोटर ने अपनी अगर होल्डिंग बढ़ाई है तो डेफिनेटली दोस्तों वो कम से कम Stock को दो से तीन साल के लिए देख रहे हैं, तो आपको भी Stock को दो से तीन साल के लिए देखना चाहिए। अभी दिखाऊंगा कि प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग कितनी बढ़ाई है, तो आप वीडियो में बने रह सकते हो। अब लेके चलता हूँ वापस चार्ट की तरफ और चार्ट में दिखाता हूँ कि Stock में क्या अभी चल रहा है और क्या लेटेस्ट प्राइस एक्शन बन रहा है। दोबारा से मैं चार्ट की तरफ आ गया हूँ, स्केप डीबीआर। दोस्तों आप देख सकते हो Stock लगातार नीचे की तरफ आया, नीचे गिरा। एंड दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो Stock ने 2020 के आसपास एक अच्छा खासा बेस बनाया, लगातार दो से तीन महीने एक कंसोलिडेशन पीरियड दिखाया और 20 से 30 पैसे के आसपास सपोर्ट लेके ऊपर जाने का पूरा पूरा प्रयास करा। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये Stock ने एक रेजिस्टेंस फेस किया दो रुपये पचास पैसे, जैसे मैंने आपको बतलाया था हमारे लास्ट वीडियो में कि दो रुपये पचास पैसे के आसपास का रेजिस्टेंस एरिया है, यहाँ पर एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर लेना। और दोस्तों उसने सेम रेजिस्टेंस लिया जैसे मैंने आपको बतलाया था। और दोस्तों देख सकते हो सेम रेजिस्टेंस लेके Stock दोबारा नीचे गिर गया। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये Stock एक तरह का यू पैटर्न और एक कप एंड हैंडल पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। जिनको नहीं पता कि वो क्या होता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। दोस्तों देख सकते हो ये यू बना, ठीक है, और यहाँ पर एक कप शेप का पैटर्न बना। और दोस्तों देख सकते हो कप पैंट का इसमें ये इसका हैंडल बन चुका है और हैंडल का दोस्तों ब्रेकआउट हो चुका है। मेरा मानना है कि Stock का ब्रेकआउट हो चुका है कप एंड हैंडल पैटर्न का। दोस्तों आप दो काम कर सकते हो, या तो देखो आप करंट मार्केट प्राइस Stock को बाय करके चल सकते हो, लेकिन इसकी सलाह नहीं रहेगी। या आप क्या करोगे, जो इसका लास्ट हाई है, रेजिस्टेंस एरिया है, इसके ऊपर Stock को बाय करोगे तो अच्छा रहेगा। लेकिन दोस्तों बहुत लोगों ने मेरे ख्याल से Stock को बाय करा हुआ है, तो दोस्तों मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूँगा, अगर Stock को आपने लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया है मेरे तरह तो डेफिनेटली आप Stock को होल्ड कर सकते हो, ठीक है।
अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड नहीं किया है, आपने बहुत ज़्यादा पैसा Stock में इन्वेस्ट कर दिया, तो मैं बोलूँगा कि भाई आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर लेना। जो स्टॉप लॉस निकल के आता है मुझे, मेरे हिसाब से ये जो आपको लास्ट स्विंग दिख रहा है यही हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है दोस्तों ये Stock अपना ये जो लास्ट स्विंग आपको दिख रहे हैं इसको नहीं ब्रेक करेगा, मतलब इसके नीचे क्लोज नहीं करेगा। जैसे ही Stock इस ये तो लास्ट स्विंग के नीचे क्लोज कर देगा तो डेफिनेटली आप Stock से एक बार हल्के हो सकते हो, क्योंकि बहुत लोगों ने मुझे पता है उनको डर लग रहा होगा कि Stock नीचे जा रहा है, क्या करे क्या करे। तो दोस्तों आपको मैंने अपडेट कर दिया है, ये Stock अगर अपना ये लास्ट दो स्विंग तोड़ देता है, इनके नीचे क्लोज कर देता है, ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से ये आपका निकल के आते हैं एक रुपये दस पैसे और बीस पैसे के आसपास। तो एक रुपये दस बीस पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस आप लगा के Stock में वेट कर सकते हो। और अगर दोस्तों जिन लोगों को नई और फ्रेश एंट्री करनी है तो मैं बोलूँगा कि करंट मार्केट प्राइस में एंट्री ना करके आप वेट कर सकते हो। वेट कितने में करना है दोस्तों, जिस प्राइस में मैंने एंट्री करी है उसके आसपास आप वेट कर सकते हो। उसका दोस्तों कारण क्या है दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये एरिया Stock का रजिस्टेंस, पहले रजिस्टेंस एरिया था, Stock ने इसके ऊपर क्लोज कर चुका है। अब दोस्तों ये एरिया सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हो सपोर्ट की तरह काम कर रहा हूँ, यही एरिया आपका बाय बनता है। और मेरा मानना है दोस्तों दोबारा से अगर, अगर आपका एक रुपये पचास पैसे और एक रुपये साठ पैसे के आसपास आता है तो डेफिनेटली आप वहाँ पर Stock को बाय करके होल्ड कर सकते हो लॉन्ग रन के लिए। और जिन व्यक्तियों का स्टॉप लॉस लगाना है वो लगा सकता है एक रुपये दस पैसे का स्टॉप लॉस। ठीक है, तो अगर आप चाहो तो स्टॉप लॉस लगा सकते हो एक रुपये दस पैसे के नीचे, और या तो आप स्टॉप लॉस ना लगा के Stock को होल्ड कर सकते हो बड़े टारगेट के लिए। दोस्तों मेरा मानना है ये Stock डेफिनेटली आपका ये जो you pattern है इसको पूरा करेगा, और पूरा करने के बाद जो इसके टारगेट निकल के आएंगे कम से कम आपको छः रुपये के टारगेट ये दिखा सकता है, छः रुपये तीस पैसे के। दोस्तों बोल देना चाहता हूँ कंपनी के प्रॉफिट इतने शानदार नहीं है। ठीक है, तो मुझे आशा है कि फ्यूचर कंपनी का अच्छा हो सकता है। जैसे मैंने बताया कंपनी का जो मेनली काम है एआई का काम है, ये एल्गो ट्रेडिंग और रोबोट ट्रेडिंग करवाती है। जैसे आपको पता है कि आने वाला फ्यूचर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का होने वाला है, तो डेफिनेटली दोस्तों आपको पता है कि कस्टमर्स जो स्टॉक ट्रेडिंग करते हैं, जो Investment करते हैं, वो डेफिनेटली एआई की तरफ अपना पैसा लगाएंगे और अपना जो भी उनके पास जो भी वो ट्रेडिंग करते हैं वो सब सॉफ्टवेयर के थ्रू करेंगे। तो डेफिनेटली दोस्तों इनकी डिमांड बढ़ेगी और डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस में इंपैक्ट देखने को मिक्स मिल सकता है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर आपको Stock को होल्ड करना है तो आप होल्ड कर सकते हो छः रुपये के टारगेट के लिए। मैं खुद Stock को छः रुपये के टारगेट के लिए होल्ड करूँगा। लेकिन दोस्तों अगर आप बहुत ज़्यादा कच्चे हो, कच्चे मतलब आप, आप, आप चाहते हो कि मेरा पैसा डूबे ना और मैं रिस्क फ्री काम करूँ, तो दोस्तों मैंने आपको स्टॉप लॉस बता दिया है एक रुपये ये दस पैसे के आसपास, या आप ये जो लास्ट स्विंग आपको दिख रहा है आप खुद देख लेना, एक रुपये तीस पैसे के आसपास होगा मैक्स टू मैक्स। तो आप यहाँ का, यहाँ का स्टॉप लॉस लगा के Stock को होल्ड कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको अपडेट कर दिया है। ये दो रुपये का Penny stock डेफिनेटली Stock का रडार में रख सकती हो, खोने के लिए कुछ भी नहीं है। चाहो तो आप क्या करो, आप जो रूल मैंने आपको बताया दो परसेंट का सैलरी का, आप उसको Investment करके भूल सकते हो, या फिर आप क्या करोगे जो मैंने आपको स्टॉप लॉस बताया Stock में आप उसको यूज़ करोगे। इसलिए मैं कहता हूँ दोस्तों जो भी मैं आपको वीडियोस देता हूँ Penny stock के ऊपर, आप प्लीज़ प्लीज़ उनको ऑब्जर्व किया करो, वो डेफिनेटली आपको अच्छे रिटर्न देके जा सकते हैं। क्योंकि मैं जो आपको Penny stock देता हूँ एकदम सोच समझ के रिसर्च करके दस बारह घंटे इन्वेस्ट करने के बाद आपको Penny stock सेल करके देता हूँ, जिसमें दोस्तों मुझे पता है कि बहुत लोग बोलेंगे सर इसकी कंपनी का प्रॉफिट नहीं है। दोस्तों मैं एग्री कर रहा हूँ, company is not a profitable company. Company के लास्ट ईयर लास्ट क्वार्टर में नेगेटिव प्रॉफिट थे, लेकिन दोस्तों होता क्या है, कुछ Stock के चार्ट पैटर्न चार्ट पैटर्न के वजह से भी कंपनी में आपको इंपैक्ट देखने को मिलता है प्राइस में। तो मैं दोस्तों चार्ट को फॉलो करता हूँ, देन आफ्टर मैं कंपनी के प्रॉफिट चेक करता हूँ। जब दोनों चीज़ें मिल जाती है तो डेफिनेटली मैं Stock को आपको दे देता हूँ। अब मैं हमेशा ये नहीं देखता हूँ कि कंपनी के प्रॉफिट हो रहे हैं या नहीं हो रहे, मैं हमेशा ये भी देखता हूँ कि उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है, कंपनी debt फ्री है और कंपनी किस प्राइस में भी हमें मिल रही है। सबसे बड़ा होता है भाव ही भगवान छे, आपने सुना होगा दोस्तों, मेरे लिए प्राइस ही सब कुछ होता है, बाद में कंपनी के प्रॉफिट देखता हूँ। बाकी दोस्तों मैंने आपके साथ रिसर्च शेयर कर दी है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करना और वीडियो में आप शेयर कर दो फेसबुक में अभी के अभी, ताकि आप इस संडे को जो क्लास होगी उसमें पार्टिसिपेट कर पाओ। तो दोस्तों आप अगर Investment करना चाहते हो तो प्लीज़ प्लीज़ अपने फाइनेंशियल एडवाइजर सलाह ले लेना बिफोर टेकिंग एनी ट्रेड और investment in this particular stock. ठीक है, चलो बाय बाय।